दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक 20x40 के हाउस प्लान की जो कि हमने अमारे फतेपुर यूपी के क्लाइन के लिए बना है दोस्तों घर में क्या-क्या रहेगा और किस तरह से प्लान किया यह मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा पहले मैं इस घर का प्लान याने की नक्षा सिंगल फ्लोर कभरे तो सिर्फ डाउन फ्लोर का प्लान रहेगा इसका फिर मैं आपको दिखाँगो ऐस घर का कोलम लेयाउट जिससे कि आपको पता चलेगा कि इस घर में कहां कहां पे कोलम ये पिलर आ रहे हैं और क्या साइज के कॉलम मैंने इसमें लिए हैं साथ इसाथ कितने कॉलम इसमें आने वाले हैं और एंड में आपको दिखाऊंगो दोस्तों इस घर का 3D फ्रेंट एलिवेशन डिजैन तो चलिए शुरुवात करते हैं हमारे ग्राउंड फ्लोर के प्लान के साथ में तो देखे सबसे पहले आपको यहां पर एक मेंगेट मिलता है करीब 8 फिट का उससे अंदर एंट्री करते हैं हमारे कार पार्किंग आ जाती है जिसका साइज हमारा 8 फिट 10 इंच बाई 17 फिट 8 इंच और यहीं से हमको एक स्टेर केस मिल जाता है टेरेस पे जाने के लिए उसके बाद कुछ हैंगो कार पार्किंग से हमारी न्री होती है दाइनिंग रूम में जिसका साइज हमारा नोव पर एक इंच बाइ 10 फिट यहीं से दोस्तों एक एंट्री होती है हमारी टॉलेट में जिसका साइज है हमारा चार फिट बाइ 4 फिट उसी के पास में हमारा बात्रोम हो जाता है जिसका size है हमारा 4 feet by 5 feet 7 inch पीछे की तरफ चलें दोस्तों तो यहाँ पर हमारे दोनों bedroom आ जाते हैं यह हमारा bedroom 1 है जिसका size है 9 feet by 10 feet और यह हमारा bedroom 2 है जिसका size है हमारा 9 feet 1 inch by 10 feet तो दोस्तों इस तरह से हमने 20 by 40 के घर को प्लान किया है अब इसका plan तो मैंने आपको दिखा दिया अब मैं आपको दिखा देता हूँ इस घर का column layout देखे दोस्तों यह हमारा इस घर का column layout है इस building को जो हमने G plus 2 के हिसाब से plan किया है तो column size जो हैं मैंने इसमें लिया है दोस्तों वो लिया है 9 by 15 का 9 by 15 के column लिये अब कितने column आ रहा है इसमें आप देख सकते हैं तो देखें C1 से शुरू और C15 पे खतम है यानि कि 9 by 15 के total 15 column हमारे पास इसमें आ रहा है तो दोस्तों अब हमने इस घर का ground floor का plan देख लिया column layout भी हमने इसका देख लिया अब मैं आपको दिखा देता है उस घर का शांदार सा 3D front elevation design देखे दोस्तों यह हमारा इस घर का front elevation design है tile का use बिल्कुल ना के बराबर है सिर्फ एक जगे यहां पर आपको tile देखने को मिलेगी बाकी पूरा design आपका plaster सी बन जाएगा और आप चाहें तो यह design भी आपका यह color भी आपका plaster सी बन जाएगा यह हमारी staircase वाली जगे पूरा बड़ा सा glass दिया है सामने की तरफ यह हमारी main entry हो गई यहां से और सामने पेराफेट wall को थोड़ा सा design दिया आपने इसके look को enhance करने के लिए तो दोस्तो यह था आज का हमारा 20-42 का house plan और उसका front elevation design उम्मीद करते हूं आपको design पसंद आया होगा बाकी आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा दोस्तो अपनी requirement के हिसाब से planning और designing करवाने के लिए आप लोग हमसे भी contact कर सकते हैं क्योंकि हमारी company पूरे इंडिया में planning और designing की services provide करती है screen पर मैंने आपको हमारी सारी details दे दिये including charges आप लोग जब भी चाहें हमसे इन numbers पे contact कर सकते हैं और अपने घर की planning और designing अपनी requirement के हिसाब से बहतरीन quality में घर बेठे करवा सकते हैं अगर आप हमसे WhatsApp पे बात करना चाहते हैं तो आप उपर वाले number पे contact कर सकते हैं number है 9145811091 अगर आप हमसे call पे बात करना चाहते हैं तो आप लोग नीचे वाले number पे contact कर सकते हैं number है 9784428213 दोस्तों वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को like और अपने दोस्तों के साथ share करना बिल्कुल मत भूलिएगा चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell बटन को और लिजिए जिससे की जब भी मैं कोई इस तरह का वीडियो आपके लिए लेके आऊंगा तो उसका notification सबसे पहले आप तक पहुँच जाए तो ठीक है दोस्तों इस वीडियो में इतना ही इस वीडियो को हम यहीं पैंट करेंगे बहुत ही जल्दी मिलेंगे आपसे next वीडियो में वीडियो आपसे पार दोस्तों आपके लिए आपसे पार दोस्तों आपसे जाए